Hello and welcome back to my channel Criminology Gyan. और आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं DSSSB welfare officer paper 2 का Syllabus डिस्कशन। अभी तक हमारे पास कोई एग्जैक्ट Syllabus नहीं था कि हमें पढ़ना क्या है, तो हाल ही में DSSSB की जो वेबसाइट है वहाँ पर उन्होंने डिटेल्ड Syllabus डिस्कशन किया है कि क्या क्या यूनिट्स आने वाले हैं, क्या क्या सब्जेक्ट्स उन्होंने कवर किए हुए हैं। तो थोड़ा सा डिसअपॉइंटमेंट उन लोगों के लिए रहेगा जो अभी तक ये सोच रहे थे लास्ट पेपर के एनालिसिस करने के बाद कि भाई sociology का पोर्शन ज़्यादा आएगा, बट अभी जो इस बार Syllabus दिया गया है उसमें जो मेजॉरिटी ऑफ the portion है वो criminology कवर कर रहा है और बहुत ज़्यादा जो Syllabus है उसके अंदर जो बहुत ज़्यादा अप डाउन्स है, जो मतलब बहुत अनएक्सपेक्टेड है और जो पहले हम लोग एक्सपेक्ट करके चल रहे थे कि एटलीस्ट ये पढ़ना है हमको, थोड़ा सा अलग उसमें से आया हुआ है। कुछ कुछ एक्स्ट्रा सब्जेक्ट्स हैं जो हमें पढ़ने हैं। सो टाइम बहुत कम है और Syllabus थोड़ा सा ज़्यादा है, बट आप लोगों को चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि मैं आपकी पूरी हेल्प करूंगी कि क्या क्या पढ़ सकते हैं, कहाँ कहाँ से आप पढ़ सकते हैं। कुछ PDFs, कुछ नोट्स मैं आपको देती रहूँगी और शॉर्ट्स में मैं आपको बताती रहूँगी चीज़ें, ताकि जो इम्पोर्टेंट है हम वो सभी कवर कर पाए एग्ज़ाम तक। और चलिए देखते हैं कि क्या क्या हम इस बार Syllabus में नया जोड़ा है और क्या क्या इन्होंने Syllabus में दिया है। और अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ में लगे बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि मेरी तरफ से आए किसी भी तरीके की नोटिफिकेशन को आप मिस ना करें। साथ ही साथ आप मेरे Telegram channel भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर मैं डिस्कस करती हूँ सभी क्वेश्चंस, और अगर आपको किसी भी तरीके का डाउट होता है तो मैं वहां पर Telegram channel पर आपसे डिस्कस कर सकती हूँ। आप चाहे तो मेरे यूट्यूब चैनल पर भी कमेंट कर सकते हैं, मैं कोशिश करती हूँ कि सभी को रिप्लाई करूँ। तो चलिए बिना किसी डिले के वीडियो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कि Syllabus के अंदर हमारा क्या क्या इस बार नया जुड़ा है।
हमारा Syllabus है ये, और जो हमें ऑफिशियल वेबसाइट पर से मिला है। तो सबसे पहला जो हमारे पास पेज है उसमें 22 टॉपिक्स दे रखे हैं। ये सारा sociology के अंदर कवर हो रहा है, जिसके अंदर आपके सोशियोलॉजिकल थ्योरीज हैं, sociology ऑफ किनशिप है, religion and society, population and society, urban sociology, agrarian structure, sociology of law, ये सब के बारे में डिस्कशन है। नेक्स्ट जो आपका पेज आ जाता है उसके अंदर जो है 29 कुछ टॉपिक्स हैं और ये सारा socialwork के अंदर आ जाता है, जिसके अंदर आपका जैसे nature and development of social work है, सोशियोलॉजिकल कॉन्सेप्ट्स हैं and contemporary concern, human behaviour and social environment, social work with community, social work with individual, social work with groups. ठीक है, तो ये सारी चीजें आ जाती हैं। इसके अंदर कुछ कुछ टॉपिक हैं जो कॉमन है, जैसे ये humanrights जो है आगे criminology वाला जब सेक्शन हम देखेंगे उसके अंदर भी अलग से पूछा गया है, बताया गया है। तो ये सारा आ जाता है आपका socialwork वाला। मेन जो हमें नया एड ऑन देखने को मिला है वो मिला है criminology वाले सेक्शन के अंदर। तो इंट्रोडक्शन टू criminology वो सबको पता था कि आना है, तो देखेंगे इसके अंदर देखो स्पेशली मेंशन किया हुआ है कि इनको क्या क्या चाहिए, definition of criminology, nature and scope of criminology, relation with other social sciences, relevance of criminology to contemporary society. इसके अलावा सिन, टॉट, क्राइम, इनमें डिफरेंस क्या है, ठीक है, और social problem, social issues, deviance and crime, classification of crime, जैसे मिसडिमिनर, फेलोनी, ट्रेजन, ये जो मिसडिमिनर, फेलोनी, ये जो टर्म्स है जनरली फॉरेन कंट्रीज में यूज किए जाते हैं ये टर्म्स, ठीक है, वो भी हमें इसमें पढ़ने के लिए दिया है कि ये पढ़िए और क्या होता है मिसडिमिनर, क्या होते हैं felony. Then cognizable non cognizable offences के बारे में बताया है। तो जो ये cognizable and non cognizable offence वाला जो पोर्शन है वो हमारा लॉ के अंदर कवर हो जाता है। Then classification of criminals के अंदर आ जाता है, जैसे प्रोफेशनल क्रिमिनल्स होते हैं और हैबिचुअल क्रिमिनल्स होते हैं, वायलेंट, नॉन वायलेंट, इस तरीके से जो क्लासीफाई करते हैं हम क्रिमिनल्स को, उसके बारे में बात करी गई है। Then unit 3 के अंदर आपका क्या बताया हुआ है, क्राइम के बारे में कि क्राइम मॉडर्न सोसाइटीज में कैसे होते थे, पुराने सोसाइटीज में कैसे क्राइम होते थे, क्या फैक्टर्स हैं जिससे क्राइम एक पर्सन क्राइम कमिट करता है या क्राइम होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, ठीक है, ये सारा यूनिट 3 के अंदर पूछा गया। Then आ जाता है आपका क्राइम ट्रेंड्स के बारे में पूछा है। क्राइम ट्रेंड्स में देखो क्या क्या सोर्सेज हैं क्राइम स्टैटिस्टिक्स के, तो जिसके अंदर आप मेजर जो है वो NCRB का आता है, लेकिन क्योंकि हमने देखा कि कुछ टर्म्स वहाँ बाहर के पूछे गए हैं तो इसके अंदर हम NCV है जो नेशनल क्राइम विक्टिमाइजेशन सर्वे है या UCR है, यूनिफॉर्म क्राइम रिपोर्ट है, उसके बारे में भी हम इसमें पढ़ेंगे कि क्या क्या सोर्सेज है क्राइम स्टैटिस्टिक के। Then crime in India and abroad, देखिए अब्रॉड का भी डिस्कशन हमें किया गया है कि अब्रॉड में क्या क्या क्राइम होते हैं, वो उसका भी डिस्कशन है। क्राइम अंडर IPC, जैसे क्राइम अगेंस्ट ह्यूमन बॉडी हो गया, क्राइम अगेंस्ट प्रॉपर्टी हो गया, क्राइम अगेंस्ट स्टेट हो गया, तो IPC के अंदर ना ये कैटेगरी दे रखी है, तो वो पूरी कैटेगरी हमको एक बार देखना पड़ेगा कि क्या क्या क्राइम अंडर IPC mentioned है। उसके अलावा crime under local and special legislation के अंदर जैसे आपके JJ act हो गया और पॉक्सो एक्ट हो गया, इमोरल ट्रैफिकिंग एक्ट हो गया और चाइल्ड मैरिज एक्ट हो गया, जो अलग से हमारे लोकल एंड स्पेशल लॉज बने हुए हैं उसके बारे में इसमें डिस्कशन है। Then dark figures क्या होते हैं, विक्टिमाइजेशन सर्वे के बारे में, ये सब इसमें पूछा गया यूनिट 4 के अंदर। यूनिट 5 में आ जाता है आपका क्राइम प्रिवेंशन के बारे में बात करते हैं, जैसे क्राइम प्रिवेंशन स्ट्रेटेजीज होती हैं, जैसे टारगेट हार्डनिंग के बारे में बात कर ली उस तरीके के, और नेबरहुड वॉच हो गया और प्रॉब्लम ओरिएंटेड पुलिसिंग हो गया, वो सारा डिस्कशन जो है क्राइम प्रिवेंशन के अंदर आ जाएगा। Then आपका आ जाता है फॉर्म्स ऑफ क्राइम, इसके अंदर इकोनॉमिक क्राइम हो गया, ऑर्गेनाइज्ड क्राइम क्या होता है, टेररिज्म क्या होता है, साइबर क्राइम हो गया, एनवायरमेंटल क्राइम हो गया। तो ये बहुत अलग जो जैसे एनवायरमेंटल क्राइम वाला पोर्शन है आपका और इकोनॉमिक क्राइम जो है ये बिल्कुल अलग नया जुड़ा है, ठीक है।
Then आपका आ जाता है क्रिमिनल लॉ एंड प्रोसीजर के बारे में डिस्कशन कर रहे हैं। तो इसके अंदर देखो general principle and specific offences के बारे में बात करी गई है कि क्रिमिनल लायबिलिटी के क्या एलिमेंट्स होते हैं, ग्रुप लायबिलिटी कौन कौन से सेक्शन के अंदर कवर किया गया है, offences against property, offences against person. देखो यहाँ पर जो चीजें कॉमन कुछ हमें देखने को मिल रही हैं, तो इतना ज्यादा ये Syllabus को उन्होंने क्या करा है, डिटेल्ड करके किया हुआ है, लेकिन कुछ कुछ चीजें आप देख रहे हैं ना कॉमन आ रही हैं। जैसे कि अभी हमने ये वाला देखा ना कि offences against person, offences against property, तो जब हम आईपीसी के ऑफेंसेस को क्लासीफाई कर रहे हैं तो उसके अंदर इसे हम पढ़ ही लेंगे। तो इन्होंने क्या किया, डिटेल में बता दिया, लेकिन कॉमन पोर्शन आ रहा है कुछ कुछ, ठीक है। उसके बाद जनरल एक्सेप्शन का आईपीसी के अंदर ना जनरल एक्सेप्शन का I guess section 76 से 105 या 106 तक जो है पूरा वो जनरल एक्सेप्शन का एक पूरा पोर्शन है, जहाँ पे आपका right to private defence against person, right to private defence against property, insanity, intoxication, ये सारी चीजें उसमें बता रखी हैं जनरल एक्सेप्शन के अंदर। Then unit 3 के अंदर आ जाता है आपका क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन एंड प्रोसिक्यूशन, तो यानी कि सीआरपीसी का पोर्शन इन्होंने कवर किया हुआ है कि एफआईआर कैसे होती है, इन केस अगर पुलिस एफआईआर नहीं दर्ज करती तो कहाँ अप्रोच कर सकते हैं। आपको ये पूछा जा सकता है कि प्रोसेस क्या रहेगा आपका, आपको जो ऑप्शंस दे रखे होंगे उसको आपको क्या करना होगा, सीरियल वाइज लगाना होगा। सबसे पहले एफआईआर अगर दर्ज करनी होती है, इन्वेस्टिगेशन का क्या प्रोसेस रहता है, इस तरह के क्वेश्चन दे सकते हैं। बेल पूछा गया है, रिमांड पूछा गया, कस्टडी पूछा गया, डिफरेंस पूछ सकते हैं, बेल पूछ सकते हैं कि एंटिसिपेटरी बेल क्या है, नॉन बेलेबल ऑफेंस क्या होता है, बेलेबल ऑफेंस में क्या क्या चीजें हो सकती हैं। उस तरीके से आपको एमसीक्यू के फॉर्म में सवाल पूछे जा सकते हैं। प्रोसिक्यूशन के बारे में है, समन, वारंट, सर्च वारंट कब दिया जाता है, कैसे दिया जाता है, क्या प्रोसीजर रहता है, उससे रिलेटेड एमसीक्यूज आपसे पूछे जा सकते हैं। Then unit 4 के अंदर आता है आपका क्रिमिनल ट्रायल में, जहां से आपको पहला तो ये भी पूछ सकते हैं कि कौन कौन से क्रिमिनल कोर्ट्स हैं और क्या क्या इनके पास पावर होती है, कौन सा कोर्ट कितना पनिशमेंट दे सकता है, कितना फाइन दे सकता है, कितना फाइन ले सकता है सॉरी, और समन ट्रायल्स क्या होते हैं, वारंट ट्रायल क्या होते हैं, राइट टू अक्यूज क्या होता है, राइट ऑफ विक्टिम्स क्या होता है, सेल्फ इंक्रिमिनेशन के बारे में बात करी जा सकती है। आईपीसी के अंदर अंडर जो पनिशमेंट्स हैं जैसे कि सॉलिटरी कंफाइनमेंट हो गया और रिग्रेस इंप्रिजनमेंट हो गया, कैपिटल पनिशमेंट हो गया, उस पनिशमेंट्स के बारे में फाइन हो गया, फॉरफीचर ऑफ प्रॉपर्टी हो गया, ये सारे ना पनिशमेंट मेंशन है आईपीसी के अंदर, वो आपको डिस्कशन कर सकते हैं कि एमसीक्यूज की फॉर्म में ये क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। Then आ जाता है आपका यूनिट 5 एविडेंस लॉ, यानी इंडियन एविडेंस एक्ट के अंदर, यानी कि यहाँ पर आपके पास क्या क्या पूछा जा रहा है कि आईपीसी, सीआरपीसी और इंडियन एविडेंस एक्ट से पूछा जा रहा है। इंडियन एविडेंस एक्ट में देखो बर्डन ऑफ प्रूफ क्या है, relevancy of confession and dying declaration बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, अभी कुछ दिन पहले ये न्यूज में भी था, तो डाइंग डिक्लेरेशन कौन ले सकता है, और डाइंग डिक्लेरेशन होता क्या है, तो बेसिक कुछ चीजें हैं जो वो हम देख सकते हैं, कहाँ कहाँ पर डाइंग डिक्लेरेशन एक्सेप्टेबल है, कहाँ पर नहीं है, क्या एडमिसिबिलिटी रेलेवेंसी क्या होता है, एक्सपर्ट ओपिनियन क्या है, किस केसेस में एक्सपर्ट ओपिनियन लिया जाता है, ये सारा चीज जो है वो एविडेंस लॉ में हम दो देखते हैं। उसके बाद आ जाता है आपका क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम के अंदर, तो अब्रॉड में कैसा है क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है, हमारे इंडिया में कैसा क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है, जैसे एडवर्सेरियल, इंक्विसिटोरियल जहाँ पर हम डिस्कस करते हैं उसके बारे में बात होती है। कोऑर्डिनेशन सीजीएस में मतलब आपसे पूछा जा सकता है कि सीजीएस के पिलर्स क्या कौन कौन से हैं, ठीक है, और ऐसा पूछा जा सकता है कि जो आपका अभी किसका क्या रोल है, क्या इम्पोर्टेंस है, ठीक है। इस तरीके से इन्वेस्टिगेशन ऑफ क्राइम पूछा जा सकता है, पुलिस सिस्टम कैसा है, पुलिस इमेज क्या है, और जुडिशियल सिस्टम के बारे में बात करी गई है, यहाँ पे ऑल्टरनेटिव डिस्प्यूट रिड्रेसल सिस्टम के बारे में बात हुई है, फेयर ट्रायल क्या होता है, इन कैमरा ट्रायल क्या होता है, किन केसेस में किया जाता है, कौन कौन से केसेस को कितने टाइम में हमें कवर अप करना होता है, वो सारा कुछ इसके अंदर जुडिशियल सिस्टम के अंदर देखते हैं। Then आ जाता है आपका प्रोसिक्यूशन सिस्टम की, प्रोसिक्यूशन के बारे में कि पुलिस प्रोसिक्यूशन का क्या रिलेशनशिप है, ये सारी चीज़ें हम प्रोसिक्यूशन सिस्टम में देखेंगे। प्रिजन सिस्टम के अंदर में आपका आ जाता है हिस्टोरिकल डेवलपमेंट ऑफ प्रिजन, कहाँ से टाइप्स ऑफ प्रिजन के बारे में बताया, जैसे सेंट्रल जेल हो गया, सब जेल हो गया, वुमेन जेल हो गया, ओपन प्रिजन हो गया, और जो जुवेनाइल्स के लिए जो प्रिजन होते हैं उस टाइप्स ऑफ प्रिजन में हम वो डिस्कस कर सकते हैं। मॉडर्नाइजेशन ऑफ प्रिजन के लिए क्या क्या काम किया जा रहा है उसके बारे में डिस्कस कर सकते हैं, कौन कौन सी कमिटीज थी जो प्रिजन सिस्टम में बदलाव लेने के लिए लाई गई, ठीक है, वो सारा हम इसमें डिस्कस करते हैं। Then आ जाता है आपका जुवेनाइल जस्टिस। तो जुवेनाइल जस्टिस के अंदर जो जुवेनाइल डेलिनक्वेंसी से रिलेटेड जो ट्रीटीज या कन्वेंशंस हैं वो हम इसमें डिस्कस करते हैं। Then ये Beijing rules, Riyadh guidelines, national policy for children, तो बेसिकली ना इसमें इनके ईयर पूछे जा सकते हैं कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी कब आई, कौन से ईयर में आई, ये सब पूछा जा सकता है। उसके अंदर जुवेनाइल जस्टिस सिस्टम के अंदर आपका जो है 2015 वाला पूछते हैं, salient features of JJ act, तो 2000 वाला कोई नहीं पूछता, 2015 और उसमें जो रिसेंट अमेंडमेंट्स हुए हैं 2019 में, 2021 में, जो भी इसके अंदर जो भी चेंजेस आए हैं वो पढ़ते हैं। CWC क्या है, JJBs क्या है, CWC के अंदर कौन से बच्चों को देखा जाता है, JJBs में कितने मेंबर्स हैं, किस कौन से मेंबर्स को कौन चुनता है, वो सारी चीज़ें हम इसमें पढ़ते हैं। जुवेनाइल्स के लिए कौन कौन से इंस्टीट्यूशन है, इसके ऊपर मैंने एक अलग वीडियो भी बना रखी है कि जुवेनाइल अगर child in conflict with law है तो उसके लिए कौन से इंस्टीट्यूशंस हैं, और ये सारा चीज़ हम इसमें पढ़ते हैं। SJPU के बारे में बात करी गई है, जो स्पेशल जुवेनाइल पुलिस यूनिट होता है, जिसका जिक्र जो है पॉक्सो एक्ट के अंदर भी है और JJ act के अंदर भी है, और role of NGOs in handling juveniles, इसके बारे में डिस्कशन है। फिर इसमें देखो यूनिट 3 और यूनिट 4 में अलग से बताया हुआ है कि children in need of care and protection और children in conflict with law के लिए क्या क्या चीजें अलग से बताई गई हैं।
ठीक है। उसके बाद आ जाता है आपका इंटरवेंशन स्ट्रेटजीज, उनके रिहेबिलिटेशन रीइंटीग्रेशन के लिए क्या काम किया जा रहा है, आफ्टर केयर एडॉप्शन का क्या प्रोसेस रहता है, कारा एक इंस्टीट्यूशन है जो अडॉप्शन के लिए होता है उसका क्या प्रोसीजर रहता है, वो सब आपसे पूछा जा सकता है। Then आपका theoriesofcrime, जिसके लिए तो मैं सीरीज चला ही रही हूँ, तो theoriesofcrime में हमने काफी कुछ कवर कर लिया है। ठीक है, तो ये मैं इसका ज़्यादा डिस्कशन नहीं कर रही हूँ क्योंकि इसका हम ऑलरेडी कर ही रहे हैं, ठीक है। Then आ जाता है आपका साइकोलॉजी ऑफ क्राइम। साइकोलॉजी के अंदर आपका देखो बेसिक बेसिक पूछा गया, जैसे मेंटल सिजोफ्रेनिया ये सब पूछा जा रहा है, पैवलॉव का एक्सपेरिमेंट, बंडूरा का experiment, Maslow's law, psychoanalytical theory, mental illness, crime, ये सारी चीजें पूछी गई हैं। Then आपका आ जाता है फॉरेंसिक साइकोलॉजी के अंदर कि रोल ऑफ फॉरेंसिक साइकोलॉजी क्या है, application of psychology in prison and court, ये सब पूछा जा रहा है। Then आ जाता है आपका ब्रेन इमेजिंग। ब्रेन इमेजिंग के अंदर आपके क्या चीजें हैं कि क्या क्या लॉज इससे रिलेटेड हैं, ठीक है, और नार्को टेस्ट हो गया, पॉलीग्राफ हो गया, ये सारी चीजें हम इसके अंदर पढ़ते हैं। Then आ जाता है आपका forensicscience, ठीक है। forensicscience के अंदर आपके बेसिक टेक्निक्स क्या हैं और डेफिनेशन, नेचर, पर्पस सब पूछा गया है। इसमें वॉइस पैटर्न एनालिसिस है, डॉक्यूमेंटेशन एग्जामिनेशन है, wounds, types of wounds, medico legal importance क्या है, वुंड्स को देखकर हम पहचान सकते हैं कि सुसाइडल वुंड है, एक्सीडेंटल वुंड है, होमिसाइडल वुंड है, वो सारा हम देखते हैं। उसके बाद एक्सपर्ट ओपिनियन, जहां हम इंडियन एविडेंस एक्ट के अंदर पढ़ रहे हैं ना, देखो यहाँ पर फिर से कॉमन चीजें आ रही हैं। तो जो हमने एक्सपर्ट ओपिनियन हम कब लेते हैं वो हम पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो ये कॉमन चीजें आ गई हैं। तो आपको लग रहा हो कि बहुत ज्यादा Syllabus है, बट एक्चुअली ये ज्यादा Syllabus नहीं है, इसमें बहुत सारी चीजें ना कॉमन आ रही हैं। तो जब आप वो पढ़ेंगे ना तो ये चीजें ऑटोमेटिकली कवर हो रही हैं। तो एक्सपर्ट ओपिनियन का इंडियन एविडेंस एक्ट के अंदर हमें पढ़ना पड़ेगा, तो उसके अंदर ये सारी चीजें कवर हो जाती हैं। एंड then आपका आ जाता है कि ऑटोप्सी, डेमोन्स्ट्रेशन, इंटरप्रिटेशन, ये सारी चीजें आ जाती हैं। रिसर्च मेथोडोलॉजी वाला पोर्शन हमें ऑलरेडी पता था कि रिसर्च मेथोडोलॉजी तो आएगा ही। sociology में भी, socialwork में भी और criminology में भी जो हम रिसर्च का पोर्शन पढ़ ही रहे हैं, ठीक है। लेकिन इसके अंदर देखो कुछ कुछ चीजें हमें और देखने के लिए मिल रही हैं कि जैसे ये प्रोजेक्टिव टेक्निक्स हो गए, जो कि जनरली हम साइकोलॉजिकल टेस्ट जो हम करते हैं ना उसमें यूज किए जाते हैं, तो वो सब भी इसमें एड ऑन है, तो वो हमें एक्स्ट्रा पढ़ना पड़ेगा। Then analysis of data और स्टैटिस्टिकल टेक्निक्स, ये सब हम देख रहे हैं। Then आ जाता है पुलिसिंग एंड लॉ एनफोर्समेंट, तो पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन का पोर्शन आ गया इसके अंदर, जहाँ पे history of police and policing in modern India, role of police in independent India, constitutional provisions क्या है रिगार्डिंग पुलिस इन इंडिया, क्या है, और पुलिस रिफॉर्म्स के लिए क्या क्या कमिटीज आई थी, वो सारा देखो कमिटीज के लिए भी अलग से इन्होंने दिया हुआ है, जैसे रिब्रो कमेटी आई, पद्मनाभिया कमेटी आई, NH Vohra committee आई, ये सारी कमिटीज का डिस्कशन। और उसके बाद आ जाता है देखो यहाँ पे पुलिस इन्वेस्टिगेशन इन सब केसेस में कैसे करती है, होमिसाइड के केसेस में कैसे करती है, क्राइम अगेंस्ट वुमेन है उसमें केसेस, जैसे क्राइम अगेंस्ट वुमेन के केसेस में हमारे पास बहुत सारे जो रूल्स हैं वो ये है कि वुमेन के केस में एक वुमेन ऑफिसर ही प्रेफर करी जाती है इन्वेस्टिगेशन के लिए और पूछताछ के लिए। तो इस तरीके से ना कुछ कुछ लॉज हैं जो इसके अंदर मेंशन है, वो हमको देखना पड़ेगा। Then police image यहाँ पर क्या होता है, और देखो पुलिस पब्लिक रिलेशन के बारे में है, जैसे ये कोबान है, शेरिफ है, ये सब कुछ नए न्यू टर्म्स हैं जो आपको पढ़ने पड़ेंगे, जो पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन सब्जेक्ट के अंदर आ जाता है। Then penology and correction administration criminology का ही अगेन पार्ट है। इसके अंदर हम देखेंगे कि जो प्रिजन सिस्टम होता है, पुराने टाइम पे कैसे प्रिजन होते थे, ठीक है, और कौन सी कमिटीज थी और सेंट्रल गवर्नमेंट का क्या रोल है, जो फिर जो आपका जेल्स आ जाते हैं वो किस आर्टिकल नंबर में वो आती हैं, वो सारा कुछ पूछते हैं। Prison act, prisoners act, transfer of prisoners act, prison manual, ये सारा कुछ इसमें डिस्कस किया हुआ है। Then आपसे जो ये पूछा गया है क्या क्या, जैसे UN standard minimum rules for treatment of prisoner, इसका दूसरा नाम क्या है, इस तरीके के क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। फिर आ जाता है आपका कम्युनिटी बेस्ड करेक्शंस, क्योंकि हमारा मेन फोकस अब क्या है, रिहेबिलिटेशन रीइंटीग्रेशन के ऊपर है, तो प्रोबेशन का कॉन्सेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। तो प्रोबेशन क्या है, आफ्टर केयर क्या है, ये सारी चीजें, जैसे तिहाड़ जेल में क्या क्या कॉन्सेप्ट लाया गया है, ओपन प्रिजन सिस्टम में क्या क्या चीजें आई हैं, वो सब कम्युनिटी बेस्ड करेक्शंस के अंदर आ जाता है। Then आपका आ जाता है इकोनॉमिक क्राइम्स। इकोनॉमिक क्राइम्स के अंदर आप देख सकते हैं कि ये KYC norms है, एंटी मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट है, डिपॉजिट अकाउंट्स, ये थोड़ा हमारे लिए एकदम नया पोर्शन है। Credit card introduction and types, ये सब केस स्टडी, बिजनेस प्रोसेसेस, ये सब हमसे पूछा गया। Then इसी को डिटेल में इकोनॉमिक क्राइम्स 2 करके पार्ट में दिया गया। इसके अंदर हमारे इंश्योरेंस से रिलेटेड चीजें आ जाती हैं, इंश्योरेंस फ्रॉड आ जाता है, ठीक है, रिस्क मैनेजमेंट कैसे करते हैं, कैपिटल मार्केट, उन सब के बारे में डिस्कशन है। Then आ जाता है आपका सिक्योरिटी मैनेजमेंट, जिसके अंदर ऑडिट वगैरह के बारे में डिस्कशन है, सीक्रेट, कॉन्फिडेंशियल, कॉन्फिडेंशियल इंक्वायरी कैसे करते हैं, वो सारी चीज़ें पूछी गई है, ले ऑफ कैसे होता है, क्लोजर, होल्ड अप और एस्पोनेज क्या है, थेफ्ट, पिलफरेज, ये सब चीज़ों का डिस्कशन, मतलब security base, security, industrial security कैसे होती है, वो सब कुछ इसके अंदर डिस्कशन है। Then आ जाता है आपका डिजास्टर मैनेजमेंट, ये भी एकदम नया पोर्शन इसमें ऐड किया गया है कि डिजास्टर मैनेजमेंट के अंदर देखिए रिस्क रिडक्शन कैसे करा जा सकता है, प्रायोरिटाइजेशन कैसे होती है कि किन अगर कभी कोई डिजास्टर आता है तो आपको प्रायोरिटी किस चीज़ को करनी है, तो आपको ऐसे सवाल पूछे जा सकते हैं कि कंडीशन दे दी जाती है और फिर आपसे पूछा जाता है आप इस केस में सबसे पहले किस चीज़ को रिकवर करेंगे, इस तरीके से आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। इसके अंदर भी 5 आपके यूनिट है। Then आ जाता है आपका humanrights के रिलेटेड क्वेश्चंस, तो universal declaration on human rights, ठीक है, और उसके बाद आ जाता है आपका वही कन्वेंशन से रिलेटेड चीजें, ठीक है। उसके बाद आ जाता है आपका कमीशंस क्या है, ह्यूमन राइट NGOs क्या है, स्टेट लेवल पर क्या है, नेशनल लेवल पर क्या है, ठीक है। अगेन यहाँ पर फिर humanrights जैसे एक्यूज के लिए क्या humanrights हैं, ठीक है, इन कैमरा ट्रायल। यहाँ पर देखो चीजें कुछ कुछ अगेन कॉमन आ रही है। देखो एडवर्सरियल जस्टिस सिस्टम हो गया, इंक्विजिटोरियल जस्टिस सिस्टम होता है, हम क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम के अंदर भी इसके अंदर पढ़ रहे हैं ये सारी चीजें, तो ये रिपीट हो रहा है। राइट अगेंस्ट सेल्फ इंक्रिमिनेशन, ये सब भी हम पढ़ चुके हैं, मतलब पहले कवर कर रह चुके हैं। यूथेनेशिया के बारे में, तो जैसे ये यूथेनेशिया है, इसके रिसेंट कुछ न्यूज आई थी, कौन कौन सी कंट्रीज है जहाँ पे यूथेनेशिया अलाउड है, कहाँ कहाँ पर इलीगल है, तो ये सारी चीजें हम उसमें देखते हैं। फिर then आ जाता है विक्टिम एंड विक्टिम प्रोटेक्शन के बारे में बात, विक्टिम एंड विटनेस प्रोटेक्शन के बारे में बात करी गई है। सुप्रीम कोर्ट ने कुछ गाइडलाइंस दी हैं कि क्या क्या होना चाहिए, क्या नहीं होना चाहिए, वो सारा डिस्कशन है इसके अंदर। Then आ जाता है आपका crime prevention management. Crime prevention management में आपका कि कैसे हम क्राइम प्रिवेंट कर सकते हैं, तो इसके अंदर देखिए क्या क्या चीजें आ जाती हैं। पब्लिक रिलेशन कैंपेन हो गया आपका, पेट्रोलिंग, इंटेलिजेंस, सर्विलेंस, इन सब के बारे में डिस्कशन है। फ्रेंड्स ऑफ पुलिस के बारे में डिस्कशन है। क्राइम प्रिवेंशन के अंदर ये सारी चीजें आ जाती हैं। विक्टिमोलॉजी अगेन criminology का ही पार्ट है, और उसके अंदर देखिए यहाँ पर भी हम देख रहे हैं कि विक्टिमाइजेशन का पैटर्न कैसे है, विक्टिमाइजेशन होता क्या है, विक्टिमलेस क्राइम्स कौन कौन से होते हैं, primary victimization, secondary victimization, tertiary victimization, ये सारी चीजें देख रहे हैं हम इसके अंदर। फिर रेस्टिट्यूशन क्या होता है, कॉम्पनसेशन क्या होता है, ठीक है, कौन कौन से फंड्स हैं जो विक्टिम के लिए बनाए गए हैं स्पेशली, ठीक है, फेमस केसेस क्या हो सकती हैं, वो सारी चीजें इसके अंदर देखेंगे। अगेन इकोनॉमिक क्राइम फिर से आ गया इसके अंदर। देखो इसके अंदर अब क्या है, कुछ आईपीसी के सेक्शंस इन्होंने स्पेशली मेंशन किए हैं जो हमें रीड करना ही करना है। मनी लॉन्ड्रिंग के प्रिवेंशन के लिए क्या क्या, जैसे कॉफी पोसा एक्ट है, इंश्योरेंस एक्ट हो गया, ट्रेडमार्क एक्ट हो गया, फूड एडल्ट्रेशन एक्ट हो गया, ये सारे एक्ट्स जो हमें पढ़ना है। उसके बाद आपका आ जाता है, उसके बाद आ जाता है आपका यूनिट 3 के अंदर मेथड्स देखेंगे कि letter rogatory, red corner notice क्या होता है, ठीक है, लुकआउट सर्कुलर्स, LOC क्या है, ठीक है। ये जो फुल शॉर्ट फॉर्म आपको दे रखी है ना, तो इसको आपको पता होना चाहिए कि क्या क्या फुल फॉर्म है इसकी। Then आ जाता है आपका सिक्योरिटी मैनेजमेंट, अगेन रिपीट हो रहा है, बैरियर क्या है, फिजिकल बैरियर क्या होता है, बायोमेट्रिक्स कहाँ यूज करते हैं, सिक्योरिटी डिवाइसेस क्या है, अलार्म डिवाइसेस क्या है, CCTV, ये सारी चीजें हम पढ़ते हैं। Then again human rights फिर से रिपीट हो रहा है, इसमें थोड़ा सा डिटेल में है, rights of women, rights of detainees, right of child, ये सब इसमें हम डिस्कशन कर रहे हैं। सो that's it. यहाँ पर हमारा जो हम देख रहे हैं, जो फॉरेंसिक वाला पार्ट है, आपका विक्टिमोलॉजी वाला पार्ट है, और ये सिक्योरिटी मैनेजमेंट, ये सभी जो है ना criminology के अंदर कवर होते हैं। तो जो लोग criminology बैकग्राउंड से हैं उन्हें आइडिया है कि ये सारी चीजें क्या हैं, बट इसके अलावा जो बाकी बैकग्राउंड के लोग हैं उन्हें थोड़ा सा आइडिया नहीं होगा। तो मेजोरिटी ऑफ the portion है वो criminology से कवर हो रहा है। तो अगर मैं मोटा मोटा देखूँ तो ये ना 10 कैटेगरीज में डिवाइडेड है ब्रॉडली।
जिसके अंदर आपका आ जाता है आपका sociology, socialwork, criminology, psychology, forensicscience, research, security management, disaster management, humanrights and police administration. ठीक है, ये 10 मेन मेजर टॉपिक्स हैं जिसके अंडर ये सारे हम यूनिट्स पढ़ रहे हैं। तो Syllabus बहुत ज्यादा नहीं है, कुछ कुछ चीजें कॉमन हो रही हैं, लेकिन फिर भी पढ़ने के लिए काफी कुछ है। सो आज के लिए इतना ही, और मैं कोशिश करूंगी इन सभी चीजों को हम फटाफट डिस्कस करें, और इससे रिलेटेड आपके कोई भी डाउट्स हो तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। बाकी आप मेरा Telegram channel भी ज्वाइन कर सकते हैं फर्दर गाइडेंस के लिए। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye.